नमस्कार दोस्तों, Rekha Das ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ फिर से कुछ Kitchen tips की वीडियो शेयर करूँगी। आशा करती हूँ आज की वीडियो आप सभी के लिए यूज़फुल होगा। अगर आज की वीडियो आप सभी को पसंद आए तो प्लीज़ अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज के सबसे पहले जो टिप्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, तो कई बार होते हैं हम मार्केट से दूध का पैकेट लाते हैं और फ्रिज में रख देते हैं, जैसे रात को लेके आए और बॉईल करने का टाइम नहीं मिला तो ऐसे दूध के पैकेट में इस तरीके से मलाई जम जाते हैं। देखिए ये मोटा सा दिख रहा है। जब हम पैकेट को काट के दूध को निकालते हैं तो ये जो क्रीम टाइप का बने होते हैं ना अंदर, ये अंदर ही रह जाते हैं जिसे हम निकाल नहीं सकते। तो उसी का मैं एक टिप्स आप लोगों को बताना चाहूँगी, इसे आप फॉलो एक बार ज़रूर कीजिएगा। जो पैकेट में हमारा ये क्रीम जो जमे हुए हैं, इसको निकालने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक बाउल में हल्का गर्म पानी। बस गर्म पानी में हमें दूध के पैकेट को इस तरीके से डिप कर देना है और बस 1 से 1.5 मिनट हम इसे ऐसे ही रहने देंगे। इससे क्या होगा, जो पैकेट के साइड में चिपका हुआ होते हैं ना क्रीम या मलाई जो भी है, वो अच्छे से पिघल जाएगा और दूध जब हम काट के पतीले में निकालेंगे तो वो डायरेक्ट दूध निकल के आ जाएगा। 1 मिनट बाद ये पैकेट में जो हमारे क्रीम जमा हुआ था ना, वो बिल्कुल पूरी तरीके से पिघल चुका है। जब आप एक बार करेंगे ना तो आपको खुद ही पता चल जाएगा। और दूध हल्का गर्म भी हो गया क्योंकि हमने इसे गर्म पानी में 1 मिनट रखा था। तो इस तरीके से करने से दूध बॉईल करते टाइम भी हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और ये वाले टिप्स को आप एक बार फॉलो करके देखिएगा, आशा करती हूँ आप सभी को पसंद आएंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। अब हम आपको दूध बॉईल करना बताएंगे। बहुत सारे लोगों का शिकायत होती है कि जब हम दूध पतीले में बॉईल करते हैं तो नीचे जम जाते हैं या जल जाते हैं। तो जो दूध पीने में या चाय बनाइए उसमें बहुत ही ज़्यादा जलने की स्मेल आती है। आप इस तरीके से अगर दूध को बॉईल करेंगे तो आपका दूध कभी भी नीचे बैठेगा नहीं या जलेगा नहीं। तो बस आपको करना है थोड़ा सा इस तरीके से पीने का पानी डाल देना है, साफ पानी डालना है आपको, इस बात का ध्यान रखिएगा। बस थोड़ा सा पानी और ऊपर से हम जो दूध बॉईल करेंगे उसे डालना है।
इसे हम सीधा गैस पे चढ़ा देंगे। और आज मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगी कि ये दूध से आप घर पे ही बहुत ही मोटी मलाई कैसे जमा सकते हैं। आप एक हफ्ते दूध से मलाई जमा के घी Butter घर पे बना सकते हैं। तो आज मैं आपको मलाई निकालना भी बताऊंगी कि किस तरीके से हम मोटा परत वाली मलाई जमा सकते हैं। तो गैस पे चढ़ा देंगे दूध को बॉयल होने के लिए। दूध को मैंने अच्छे से बॉयल कर लिया है, आप देख सकते हैं दूध उबल रहे हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और दूध से ये चमचा हम निकाल लेंगे। दूध को हम अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे, उसके बाद हम इसे ढक के फ्रिज में रखेंगे। लेकिन तब तक हमें दूध को हिलाना नहीं है, बस इसे ठंडा होने के लिए हम इस तरीके से छोड़ देंगे। बस साइड में हम एक ढक्कन लगा देंगे, दूध में कुछ गिरे ना, तो इस तरीके से हम कोई थाली या प्लेट ढक देंगे, बस साइड से थोड़ा सा खुला छोड़ देंगे। दूध हमारा पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। दूध में अगर आपको मोटी मलाई चाहिए तो इस बात का ध्यान रखना है, गैस का फ्लेम बंद करने के बाद दूध को बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है, बस ठंडा होने के लिए आपको ढक के रखना है। और जब ठंडा हो जाए हम इसे ढक के फ्रिज में रखेंगे ओवरनाइट। तो मैं इसे फ्रिज में रख दूंगी, कल मैं आपको दिखाती हूँ इसमें कितना मोटी मलाई जमे है। मैंने दूध को फ्रिज से निकाल लिया है। अब हम देखते हैं इसमें कितनी मोटी मलाई जमे है। तो ले लेंगे एक छन्नी। देखिए आपको पता चल रहा होगा कि कितनी मोटी परत वाली हमारी मलाई जमे है। तो एक प्लेट में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो इस तरीके से आप एक हफ्ते या 15 दिन का मलाई घर पे ही जमा के घर पे ही आप घी मक्खन बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये टिप्स आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगला जो हमारा टिप्स है वो बेसन और मैदे को किस तरीके से आप महीनों तक स्टोर कर सकते हैं उसी को लेके। कई बार होते हैं हमारे मैदे और बेसन में कीड़े लग जाते हैं या तो जाले पड़ जाते हैं, जो देखने में और खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो ये टिप्स को आप फॉलो करके बेसन और मैदे को आप काफ़ी दिनों तक स्टोर कर सकते हैं। तो बस हमें करना है, घर में हम सभी के होते हैं तेज़पत्ते, तो इस तरीके से 2 तेज़पत्ते लेके मैदे में और बेसन में डाल देना है।
इससे आपका महीनों तक बेसन और मैदा सही रहेगा, इसमें कीड़े या जाले नहीं पड़ेगा। दाल को तो हम रोस्ट करके रख सकते हैं, लेकिन मैदा और बेसन एक ऐसा चीज़ है जिसे हम ड्राई रोस्ट नहीं कर सकते। तो इस तरीके से तेज़पत्ते डाल के जार को बंद करके आप रख दीजिए और ये महीनों तक ख़राब नहीं होगा। अब हम घर पे 1 मिनट से भी कम टाइम में कैसे चिली फ्लेक्स तैयार कर सकते हैं वही मैं बताऊंगी। वैसे मार्केट में तो बहुत आसानी से चिली फ्लेक्स मिल जाते हैं, लेकिन कई बार होते हैं हमें अभी चाहिए होता है और फिर मार्केट भागना पड़ता है, तो उस टाइम आप घर पे ही बना सकते हैं। तो देख लेते हैं कैसे। मैंने जो मिर्च लिया है यहाँ पे, ये ज़्यादा तीखा वाला नहीं है। अगर आपके पास तीखा वाला हो तो आपको ये करना है, थोड़ा सा इस तरीके से तोड़ के इसका जो बीज है ना अंदर का, इसे निकाल देना है अगर तीखा वाला हुआ तो। मेरे पास ये जो है ये बिल्कुल भी तीखा वाला नहीं है, तो मैं इसे डायरेक्ट बनाऊंगी। तो बस आपको ये करना है, तीखा वाला हुआ तो बीज इसका निकाल देना है। अब हम एक छोटा वाला मिक्सी का जार ले लेंगे, इसमें हम मिर्च को डाल के दरदरा पीस लेंगे। पाउडर नहीं बनाना है हमें, बस एक दो बार हम चला के बंद कर देंगे मिक्सी को। तो डाल दिया इसे बंद करके। देखिए चिली फ्लेक्स हमारा रेडी है और मार्केट से भी बहुत ही अच्छा चिली फ्लेक्स आप घर में भी तैयार कर सकते हैं अब से। तो बस मिक्सी को एक बार ऐसे चला के बंद करना है, ऐसे दो बार करना है, बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है। आप देख सकते हैं। आप इसे किसी भी बॉक्स में डाल के स्टोर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये घर पे चिली फ्लेक्स बनाने का टिप्स आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ये महीनों तक ख़राब नहीं होता, आप किसी भी डब्बे में भर के इसे रख सकते हैं। हमारे सब घरों का एक ही परेशानी है कि हम नॉन स्टिक को साफ़ कैसे करें। स्कॉच बाइट तो हमारे घर पे होते ही है, लेकिन गलती से भी अगर स्कॉच बाइट हमारे नॉन स्टिक में लग जाते हैं तो हमारे महंगे से महंगे बर्तन ख़राब हो जाते हैं। तो तब आपको ये करना है, कई बार तो हम करते हैं कि मोजा ले लेते हैं या कोई भी रुमाल जिससे कढ़ाई वगैरह हम नॉन स्टिक का साफ़ करते हैं। तो मैं आपको इजी एक तरीका बताती हूँ। हम जब ऑनलाइन से शॉपिंग करते हैं तो इस तरीके से बैग में आते हैं, तो इसे हम नॉर्मली सब्जी निकाल के धोने के बाद इसे फेंक देते हैं। तो अब से आप इसे फेंकिएगा नहीं। तो मैं टमाटर को ऐसे निकाल लेती हूँ।
और ये देखिए, ये बहुत ही अच्छा है हमारे नॉन स्टिक बर्तन को धोने के लिए। तो यही मैं काफ़ी दिनों से यूज़ कर रही हूँ, तो सोचा ये टिप्स मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। तो इकट्ठे अगर सब्जी आती है 3-4 तो आप इसे सेव करके रख सकते हैं, एक काफ़ी दिनों तक हमारा ये चल जाते हैं। इससे हमारा नॉन स्टिक बर्तन साफ तो हो ही जाएगा, लेकिन बिल्कुल भी स्क्रैच या ख़राब नहीं होगा, जो नॉर्मली हमारे स्कॉच ब्राइट से स्क्रैच पड़ जाते हैं। तो ये टिप्स आप एक बार फॉलो ज़रूर करके देखिएगा, उम्मीद है आप सभी को पसंद आएंगे। तो फ्रेंड्स, आज का कौन सा टिप्स आपको ज़्यादा अच्छा लगा, कौन सा आप फॉलो करना चाहते हो, आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आज का वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो नए कोई वीडियो के साथ हम फिर से मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और चेहरे पे हमेशा स्माइल रखिएगा।